नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम श्रीकांत कुमार, आप देख रहे हैं A2Z process। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों किसी भी बैंक में आधार कार्ड और आधार NPCI को ऑनलाइन हम किस प्रकार से लिंक कर सकते हैं और आधार कार्ड को लिंक करने का कुछ अलग प्रोसेस है और आधार NPCI को लिंक करने का कुछ अलग प्रोसेस है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम दोनों तरीका बतलाने वाले हैं कि किस प्रकार से आप ऑनलाइन के माध्यम से लिंक कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप अपने Bank Account में आधार कार्ड और आधार NPCI को लिंक करना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना होगा। अगर इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो दोस्तों दूसरा वीडियो को देखने की कोई भी जरूरत नहीं पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों उसके लिए सबसे पहले मोबाइल या लैपटॉप का किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है। ब्राउजर में टाइप करना है आधार सीडिंग और जिस बैंक में लिंक करना चाहते हैं उस बैंक के नेम को यहाँ पे टाइप कर लेना है। तो चलिए हम एग्जाम्पल के लिए किसी एक बैंक के यहाँ पे नेम को हम टाइप कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल के लिए यूनियन बैंक के नेम को यहाँ पे हम टाइप कर लिए। अब चलिए सर्च के ऑप्शन पे हम इस प्रकार से क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों सबसे ऊपर में जो लिंक दिख रहा है link Aadhaar number to account number, इस लिंक पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार के पेज ओपन हो जाता है और इस पेज में साफ साफ यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है link Aadhaar number to account number. तो दोस्तों वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना होगा। आधार कार्ड लिंक करने का कुछ अलग प्रोसेस है और आधार NPCI link करने का कुछ अलग प्रोसेस है, तो इसलिए इस वीडियो को कंप्लीट देखना होगा। तो दोस्तों आधार कार्ड को लिंक करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, तो यहाँ पे सबसे पहले जो कि अपना अकाउंट नंबर को टाइप कर देना है। यहाँ पे फिर से आपको अकाउंट नंबर को टाइप करना है। Bank Account पे जो भी आपका नाम होगा यहाँ पे नाम को टाइप करना है। यहाँ पे अपना आधार नंबर को टाइप कर देना है। यहाँ पे आपको कंफर्म आधार नंबर को टाइप कर देना है। आधार कार्ड पे जो भी आपका नाम होगा यहाँ पे आपको टाइप कर देना है। यहाँ पे अपना एक मोबाइल नंबर को टाइप कर देना है। यहाँ पे ईमेल आईडी को टाइप कर देना है। सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद दोस्तों बैंक की तरफ से एक ओटीपी को सेंड किया जाता है। जो बैंक के साथ मोबाइल नंबर लिंक है उसी नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया जाता है, तो उस ओटीपी को आपको फिलअप कर लेना है। उसके बाद दोस्तों फिर आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस नंबर पे भी आपको एक ओटीपी को सेंड किया जाता है, फिर उस ओटीपी को भी आपको फिलअप कर लेना है। उसके बाद लास्ट में कि आपको एक ऑप्शन दिख जाता है अपडेट का, यानी लिंक करने का। जैसे आप लिंक के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं वैसे दोस्तों आपके Bank Account में सिर्फ आधार कार्ड लिंक हो जाता है। जो यहाँ पे देखिए डिस्क्लेमर में इस प्रकार से यहाँ पे बताया गया है। यहाँ पे देखिए साफ साफ बताया गया है कि यह प्रक्रिया केवल आपके आधार कार्ड विवरण दर्ज करने के लिए है। आधार कार्ड नंबर को आपके चयनित खाते से लिंक करना सत्यापन के अधीन होगा। यानी कहने का मतलब है कि अगर इस प्रोसेस से आप लिंक करते हैं तो सिर्फ आपके आधार कार्ड लिंक होता है Bank Account में। आधार NPCI link करने का दोस्तों कुछ अलग प्रोसेस है। अगर इस प्रोसेस से लिंक करते हैं तो सिर्फ आधार लिंक होता है। Bank Account में आधार कार्ड को ऑनलाइन लिंक करने का प्रक्रिया पाँच छह सात बैंक में जो है कि ऑनलाइन शुरू कर दी गई है, जिसका लिस्ट जो है कि टेलीग्राम चैनल पे आपको मिल जाएगा। अगर आप अभी तक मेरा टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किए हैं तो फटाफट जाकर ज्वाइन कर लीजिए और छोटा मोटा जो भी नोटिफिकेशन रहता है उसका हम वीडियो नहीं बना पाते हैं तो टेलीग्राम पे नोटिफिकेशन को हम सेंड कर देते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि किसी भी बैंक में आधार NPCI को आप किस प्रकार से लिंक कर सकते हैं। तो दोस्तों उसके लिए ब्राउजर में आपको टाइप करना है NPCI link, उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। यहाँ पे जो ऑप्शन आपको दिख रहा है इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद दोस्तों NPCI के ऑफिशियल पोर्टल इस प्रकार से ओपन हो जाता है। सबसे पहले इस प्रकार से नीचे चले आना है और यहाँ पे दिखने के लिए मिल जाता है आधार सीडिंग प्रोसेस के ऑप्शन। इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे दिख जाता है क्लिक here to view, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार के एक फॉर्म यहाँ पे डाउनलोड हो जाता है। तो इस फॉर्म को सबसे पहले आपको क्या करना होगा, सबसे लास्ट वाला जो पेज दिख रहा है इस पेज को सबसे पहले आपको प्रिंट निकलवा लेना। प्रिंट निकलवाने के बाद दोस्तों इस फॉर्म को सही तरीके से आपको फिलअप कर देना है। और फिलअप करने के बाद दोस्तों जो भी आपका बैंक है यानी हेड ब्रांच जो बैंक है उस ब्रांच में आपको चले जाना है। साथ में आपको इस प्रिंट को लेते चले जाना है, आधार कार्ड का फोटोकॉपी, बैंक पासबुक का फोटोकॉपी, ये तीनों को आपको पिनअप करके आपको हेड ब्रांच में आपको जमा कर देना है। तो दोस्तों NPCI link करने का यही प्रोसेस है। अभी फिलहाल के लिए दोस्तों ऑफलाइन प्रोसेस है। अगर आप ऑनलाइन NPCI को लिंक करना चाहते हैं तो दोस्तों अभी फिलहाल के लिए जो है कि पेटीएम में जो है कि खुद से आप NPCI को लिंक कर सकते हैं। तो अगर आप पेटीएम में लिंक करना चाहते हैं NPCI खुद से तो दोस्तों उसके लिए ऑलरेडी वीडियो अपलोड किया हुआ है, उसका लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा।